Hello this Shankar and watching Campus News. दोस्तों, दिल्ली विश्वविद्यालय के स्कूल ऑफ लर्निंग के पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज के रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिलअप करने की आज जो है लास्ट डेट है। तो कैसे और कहां पे जाके आपको अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिलअप करना है आज हम ये बताने वाले हैं। बाकी अगर आप चैनल पे नए हो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का बटन दबा लीजिएगा ताकि DU SOL से रिलेटेड सारा अपडेट हमारे चैनल पर आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, दिल्ली विश्वविद्यालय के स्कूल ऑफ लर्निंग के जो है पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज के रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिलअप करने की आज जो है लास्ट डेट है। तो अभी तक आपने जो है अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिलअप नहीं किया है तो आपको जो है डीयू के ऑफिशियल वेबसाइट जो कि D U dot A C dot in है, इस पर आना है। इस पर आके आप अपना जो है रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिलअप कर सकते हो। तो आपको जो है सबसे पहले तो डीयू के ऑफिशियल वेबसाइट पे आना है। यहाँ पे आप आओगे तो आपको जो है स्टडी एट डीयू पे जो है आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे जब आप क्लिक करोगे तो आपके सामने जो है एक नया पोर्टल खुलेगा और यहाँ पे आके आपको जो है यहाँ पे स्टडी एट डीयू यहाँ पे दिख रहा होगा एडमिशन 2022 का लिंक, तो आपको इस पे जो है क्लिक कर देना है। यहाँ पे जब आप क्लिक करोगे तो आपके सामने एक नया पोर्टल और भी खुलेगा और यहाँ पे आपको जो है नीचे चले जाना है। नीचे जब जाओगे तो आपको जो है पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज का रजिस्ट्रेशन फॉर्म का जो है आपको लिंक दिखने को मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो PG admission U O D dot A C dot in है, तो इस पर आपको जो है क्लिक कर देना है। तो जो भी छात्र हैं आज जो है लास्ट डेट है, आज रात तक जो है 12 बजे से पहले पहले जो है आप अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिलअप करके जो है अपना फीस जो है जमा कर सकते हो। तो यहाँ पे जो है जरूर जमा कर दे। तो आपको जो है रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिलअप करने के लिए जो है आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पे आपको जो है क्लिक कर देना है। यहाँ पे जब आप क्लिक करोगे तो आपके सामने जो है एक नया पोर्टल खुलेगा। यहाँ पे आप जो है देख सकते हो online registration for the admission to post graduate master programme. तो जो भी एसओएल के पांच कोर्सेज जो है करवाती है, जिन पांच कोर्सेज में आप जो है एडमिशन लेना चाहते हो तो यहाँ से आप जो है अपना जो है रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिलअप कर सकते हो। सबसे पहले तो आपको जो है यहाँ पे अपना ईमेल आईडी डालना है, उसके बाद जो है सेम टू सेम यानी कि कंफर्म ईमेल आईडी डालना है। फिर जो है पासवर्ड आपको जो है क्रिएट करना है जो कि मिनिमम छः कैरेक्टर का होना चाहिए। उसके बाद जो है फिर से कंफर्म पासवर्ड यानी कि सेम पासवर्ड डालना है आपको। उसके बाद जो है आपको मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर वही डालिएगा जिसका आप जो है अपना करंट समय में जो है यूज करते हो, जो आपके अपने पास में हो। उसके बाद जो है आपको जो है फर्स्ट नाम जो कि आपके एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स पे डालना है, वही यहाँ पे जो है सारा डिटेल आपको जो है फिलअप करना है। तो ये जो है ज़रूर ध्यान रखिएगा, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ये करते हैं कि कुछ भी नाम डाल देते हैं लेकिन जो है बाद में उन्हें जो है दिक्कत होता है। तो आपको ये ज़रूर ध्यान रखना है कि जो भी आपके एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स पे है वही नाम आपको जो है यहाँ पे सारा फिलअप करना है। तो सबसे पहले तो फर्स्ट नाम आपको डालना है, उसके बाद जो है मिडिल नाम अगर आपका है तो वो डालना है, लास्ट नाम आपका है तो वो डालना है। उसके बाद जो है डेट ऑफ बर्थ आपको डालना है, जिसमें आपको जो है सबसे पहले तो ईयर डालना है, उसके बाद जो है मंथ डालना है और फिर जो है आपको डेट सेलेक्ट करना है। तो उसके बाद जो है आपको कैटेगरी सेलेक्ट करना होगी कि आप कौन से कैटेगरी से आते हैं, unreserved category, OBC, SC, ST जिससे भी आते हैं तो वो आपको डालना होगा। उसके बाद जो है आपको जेंडर पे क्लिक करना होगा कि कौन सा जेंडर है, मेल फीमेल या फिर अदर्स जो भी है। उसके बाद जो है नेशनलिटी आपको जो है आपको क्लिक करना होगा कि आप इंडियन हैं या फिर जो भी है। उसके बाद जो है स्टेट ऑफ ये आपको जो है सिलेक्ट करना होगा, जो भी स्टेट है आपका। उसके बाद जो है आपको नीचे आना है, नीचे आपके आपको जो है सी डब्ल्यू डी कैटेगरी अगर आप हैं तो ये आपको जो है सिलेक्ट करना होगा। माइनॉरिटी कैटेगरी से आप आ रहे हैं तो ये आपको सिलेक्ट करना होगा। P W B D category से अगर आप हैं तो यस और नो ये आपको सिलेक्ट करना होगा। फिर जो है university attend for the qualifying exam, तो कौन से यूनिवर्सिटी से आपने जो है एग्जाम क्लियर किया हुआ है ग्रेजुएशन का, तो ये भी जो है आपको डालना होगा। उसके बाद जो है आपको जो है फादर्स नेम आपको डालना है, फिर जो है मदर्स नेम डालना है, गार्जियंस नेम आपको डालना है। उसके बाद क्या आपने जो है वैक्सीन ले लिया है, अगर नहीं लिया है तो नहीं, यहाँ ले लिया है तो हाँ करना है। अगर आपने पहला डोज लिया है तो पहला, अगर दोनों डोज ले लिया है तो दोनों डोज पे आपको जो है क्लिक कर देना है। उसके बाद क्लिक करने के बाद जो है आपको यहाँ पे यस आपको दिख रहा होगा, तो यहाँ पे यस पे आपको जो है क्लिक कर देना है और यहाँ पे जो है आपको जो है रजिस्ट्रेशन पे आपको जो है क्लिक कर देना है। यहाँ पे जब आप क्लिक करोगे तो आपके सामने जो है एक नया पोर्टल खुल के आएगा और उसके बाद जो है आपको कुछ बेसिक डिटेल जो है फिलअप करना होगा लॉगिन करके। लॉगिन करने से पहले आपको जो है ये ज़रूर ध्यान रखना है कि आपके पास में जो है पासपोर्ट साइज़ का एक जो है फ़ोटो होना चाहिए स्कैन किया हुआ, साथ में जो है आपका जो है टेंथ और ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट भी होना चाहिए, क्योंकि रजिस्ट्रेशन के समय में ये जो है आपको ज़रूरत होगा। साथ में जो है आपका सिग्नेचर किया हुआ जो है स्कैन किया हुआ डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए। आप किसी कैटेगरी से आते हैं, S C S T O B C जिस कैटेगरी से आप आते हैं उसका जो है सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास में, और आपके पास में एक आधार कार्ड होना चाहिए, पैन कार्ड होना चाहिए, या फिर जो है आ, आपके पास में जो है क्रेडिट कार्ड या फिर डेबिट कार्ड जो भी है, क्योंकि फीस उसी के माध्यम से आपको जो है जमा होगा, तो ये सब जो है आपको होना चाहिए। इस प्रकार से अगर आप जो है यहाँ पे रजिस्टर पे जो है क्लिक कर दोगे तो आपका जो है रजिस्टर हो जाएगा और फिर जो है आपको बैक आना है। बैक आने के बाद जो है यहाँ पे आपको जो है लॉगिन करना है। लॉगिन करने पे आपको जो है सबसे पहले तो your register email ID, यो जिससे ईमेल आईडी से आपने जो है रजिस्टर किया था वहाँ पे ये डालना है, जो आपने पासवर्ड क्रिएट किया हुआ था वो आपको डाल देना है यहाँ पे। उसके बाद जो है लॉगिन कर देना है। लॉगिन पे जब आप क्लिक करोगे तो आपके सामने जो है एक नया पोर्टल खुलेगा और उसमें जो है आपको सारा पर्सनल डिटेल जो है फिलअप करने के बाद जो है आपको जो है अपना पासपोर्ट साइज का जो फोटो है वो अपलोड करना होगा। डॉक्यूमेंट्स जो किसी भी कैटेगरी से आ रहे हैं वो डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करना होगा, सिग्नेचर अपलोड करना होगा और सारा जो कुछ बेसिक डिटेल है वो सब फिलअप करना होगा। उसके बाद जो है आपका जो है कोर्सेज वाइज जो है सेलेक्ट करना होगा, जिस भी कोर्सेज के लिए आप जो है अप्लाई करते हैं। उसके बाद जो है आपका रजिस्ट्रेशन जो है सक्सेसफुल जो है हो जाएगा। तो इसी प्रकार से आपको जो है अपना रजिस्ट्रेशन करना है। बाकी इससे रिलेटेड अगर आपका कोई सवाल है, कोई क्वेरीज है, तो डायरेक्ट आप हमें Instagram पे फॉलो करके कभी भी जो है पूछ सकते हो, जिसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर जो है आप कमेंट करके भी जो है हमसे पूछ सकते हो। बाकी आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और चैनल पे नए हैं चैनल को भी Subscribe जरूर कर लीजिएगा, ताकि इसी तरह से डीयू से हो या फिर जो है एसओएल से रिलेटेड सारा अपडेट हमारे इस चैनल पे आपको मिलता रहे। बाकी शुक्रिया, धन्यवाद।